बुद्ध के पथ पे खुद को खोकर मिलता है मोक्ष का ग्यार, प्रेम पथ पर सेवा कर ले, तो बन जाता है इंसान संगां यूसियन गुद्धां गच्छां भारत की पवित्र भूमी पर अनेक संतों और अनेक विचारवनतों का अनेक इतिहासकारों का जन्म हुआ संतों ने अपने अभंग के माध्यम से समाज प्रभूधन किया विचारवन्तों ने विचारों का प्रचार्व प्रसार करकी समाज को एक नई दिशा के ओर एक रूप किया तो इतिहास कारों ने अपने एतिहासिक संशोधन के माध्यम से एतिहासिक धरोहरों और एतिहासिक अवशेशों से अगत करवाया कुछ इतिहास सामने आए तो कुछ आज भी एक रहस्य बन कर रहे मात्र इन सभी के बीज बहुत से ऐसे भी व्यक्ति होते हैं जो अपना खून पसीना आईप करके अपना महत्वपुर्म योगदान देते हैं जिनके योगदान से व्यक्ति अपने प्राथमिक आउशक्ता पूर्ण करता है वो है देश के किसान और इन्ही किसान के मसीहा का जन्म विधर्ब की ही मिट्टी के पापड गाउं के श्याम्पराव बापू और राधापाई इनके घर 27 डिसेंबर 1898 को एक विधर्ब रत्नका जन्म हुआ वो थे डॉक्टर पंजाब राव देश मुख बहुजनों की शिक्षा के शिल्पका और क्रिशीक्रांदी के अग्रदूत भाउसाहिब अर्थाद डॉक्टर पंजाब राव देश मुख इनकी चरित्र और कारिय हिमाले से भी उच्चे है देश के किसानों की और महाराश्टर के शिक्षन प्रणाली को भाउसाहब ने बहुत ही गहनता से अनुभव किया था भाउसाहब के पिताजी एक सामाने किसान थे किसानों के हालाद कैसे होते है यह उन्हें बच्चपन से ही क्या था ऐसे विकट परिस्तिती में भी इंसान की सोच और जजबात उतने ही उचे हो सकते हैं यह हम उनके पिताजी के विचारों को सोच कर ही लगा सकते हैं एक सामान्य किसान होने के बावजूद भी बेटा पढ़लिकर परिवार के साथ साथ समाज का नाम भी रोशन करने की आसलिये पिताने पंजाब राओ का दाखिला गाओ के ही एक स्कूल में करवा दिया जहाओ उन्होंने प्राथमिक शिक्षन हासिल किया माधिमिक शिक्षा के लिए वे अमरावती के कारणचा लाण के एक स्कूल में दाखिल हुए शायद किसी ने ये भी विचार नहीं किया होगा कि एक छोटे से गाओ के सामाने परिवार का लड़का शिक्षा में एक नई और उची उड़ान भर सकता है लेकिन कहा जाता है ना कि अगर होसले बुलंद हो तो इंसान आस्मा भी चूलेता है माधिमिक शिक्षा के बाद उन्होंने पूर्णा की फोर्यूसेल कॉलेज से अपने महाविद्यालीन शिक्षा पूर्ण की गरीब होने के बावजूत भी बेटा अपनी मन चाही शिक्षा पूर्ण करे ऐसा हर एक माता पिता का सपना होता है और ये सपना पूरा करने के लिए माता पिता अपना फून पसीना एक कर कारे करने के लिए सदैव तक पर रहते हैं मात्र आज की परिस्तिती में उनके श्रम के अच्छे परिणाम देने वाले भी बहुत ही कम लोग होते हैं भावसाहिब के पिता ने अपनी बेटे की उच्च शिक्षा के लिए खुद की खेद गिरवी रखकर 21 अगस्त 1920 को भावसाहिब को इंग्लेंड भीज दिया शिक्षा के दर्मियान उन्होंने विभिन चात्रवित्ती प्राप्त करने के लिए अध्यन किया अपने माता पिता के परिश्रम का अच्छा परिणाम देने के लिए विकड़ी बद्ध थे उन्हें अपने घर की परिस्तिती अच्छे से ग्याद थी शिक्षा के लिए पिता ने अपना खेत गीरवी रखा है यहाँ भी उन्हें अच्छे से पता था इसलिए उन्होंने वन्स डेनलॉप संस्क्रित चात्रवित्ती पाने के लिए अथक परिश्रम किया इंग्लेंड में शिक्षा लेते हुए उन्होंने वहा के राज किया के वजह से पंचाब राओ एडीमवर्क विश्व विद्याले में सभी के छहीते थे वही उन्होंने बैस्टर एट लॉक की पत्वी हासिल की ओरिगेन एंड डवलप्मेंट औफ रिलीजन इन वेड लिट्रेचर इस विशे पर पीएसडी हासिल की केमरिच विश्व विद्याले में उनकी भे सुभास चंद्रबोज से हुँ तब वे आईसीएस की परिक्षा दे रही थे। सुभास चंद्रबोज जी ने अपने घरवालों को लिखा खत पंचाब राओ को पढ़ने के लिए दिया। पत्र में लिखा था कि मैं आईसीएस साथ उन्होंने अपनी सामाजिक कारे का आरम्व किया। शिक्षा या सफलता की पहली सीड़ी है। इसलिए हर व्यक्ति ने शिक्षा लेना अत्याउशक है। वही एक और अच्छूत जाती में जन्में डॉक्टर बाबा सहाब आमबेट करके मतानुसार। शिक्षा या शे भारत लोटे। समाज में सिक्षा संबंदित जन्जागरिती लाने का उन्होंने प्रयास किया। सन 1932 में उन्होंने शिवाजी संस्थान की स्थापना की। उससे पहले श्रधानन छात्रावास की स्थापना की। शिक्षन जन्जागरिती के साथ साथ उन्होंने किसान की सम समस्या का निवारण हूं और किसान आत्माहत्या ना करें। इसलिए डॉक्टर पंजाब राव देश्मुक इन्हों ने सन 1927 में विज्यादश्मी के दिन शेतकरी संग के स्थापना की। यह शेतकरी संग सभी जाती धर्मों के किसान के लिए था। डॉक्टर पंजाब राव देश्मुक उच्चे शिक्षित होने के साथ साथ वे आधुनिक विज्यानवादी सोच भी रखते थे। घर में कड़क अनुशाशन होने के बावजूद भी उन्होंने सोनार समाज की। विमल वैते इस यूती से अंतरजातिय विवाख किया। जली आ रहे हैं वर्ण जाती विवस्था का दंश जोर कर रहा था। इस मनुवादी सोच को खत्म करने के लिए डॉक्टर पंजाब राव देश्मुक उन्होंने अम्रावती के अंबादेवी के मंदिर प्रवेश को लेकर सत्यागरह करने का निड़ने लिया। इसके लिए उन्होंने एक समीति का गठन किया। 13 और 16 नवेंबर 1927 को अम्रावती के इंद्रभुवन नाटे मंदिर में मंदिर प्रवेश के प्रश्न को लेकर एक परिशत लिगई। इस परिशत में डॉक्टर बाबा सहाब आमबिट कर स्वें उपस्तित थी। महाराश्टर में दलि प्रश्मों के कारियों और विचारों से लोग काफी प्रभावित हुए। शेतकरी संग और श्रद्धानंद शात्रावास इन दोनों संस्थाओं के मात्यम से उनके राजकियों और सामाजिक जीवन की शुरुबात हुए। सन 1927 में उन्होंने अम्रावती जीले के काउंसल के अध्यक्षय पत्का चुनाव लड़ा और वे विचय भी हुए। अब वे राजनिती में सक्रिय होने लगे। जिसके चलते उन्होंने तीन बार लोकसभा चुनाव में चीत हासिल की। उन्होंने देश के पहले क्रिशी मंत्री पत्का कारेभार भी संभाला। जिसके अं अंजाब राव देशमुक्त यह प्रसिद्ध वकील भी थे। मंदिर प्रवेश सत्यक्रह के समय उन्होंने डॉक्टर बावा सहब आमबेटकरजी के साथ साथ कंधे से कंधा मिला कर कारे किया। बाद में वे भार्तिय सम्विधान निर्मान के समय सम्विधान सभा के सदस् डॉक्टर बावा सहब आमबेटकरजी इनके साथ कारे किया। इस दर्मियान उन्होंने सम्विधान सभा में किसानों के हेत्व के मुद्धे भी उठाय। क्रिशी मंत्री रहते हुए उन्होंने जापानी भाज शेती का पूरे देश भर क्रचार किया। और देश में मंत्री रहते हुए उन्होंने जापानी भाज शेती का पूरे देश भर क्रचार किया। और देश में लगभग 19,000 प्रयोग 16 स्थापित की। सन 1955 में टोकियो यहां आयोजित अंतराष्टिय चावल परिशत में उपस्तित रहकर उन्होंने भारत की चावल उत्पात की चान कारी थी। सन 1957 में डॉक्टर पंचावराव देश मुपतुबारा क्रिशी मंत्री बने। सन 1960 से 60 के दर्मयान दिली में जाकतिक क्रिशे प्रदर्शन का आयोजन किया गया। अमेरिका, रशिया, जर्मिनी, पूलेंड, इराग, अफगानिस्तान, श्रीलंका, ब्रम्मदेश चीन, मंगोलिया, इरान, विहतनाम, आधी देशों के प्रतिनिदी इस प्रदर्शनी में शामिल हुए थी। इसी के बीच अपने सामाजिक, राजनतिक, सांस्कृतिक कारियों के बीच अब उनका शरी भी साथ नहीं दे रहा था। शिक्षन महश्री, क्रिशी पंडित, रा के विचार आज भी उतने ही प्रासंगी के और महत्वपूर्ण हैं जितने उनके रहते हुए हुआ करते थे। बुद्ध के पथ पे खुद को खोकर, मिलता है मोक्ष का ग्यान, प्रेम पथ पर सेवा कर ले, तो बन जाता है इंसान। संगां यूसियन बुद्धां गच्छां